हेलो एवरीवन, मैं हूं पूजा श्रीवास्तव और स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल शिक्षा डायरी पर। फ्रेंड्स, यहां पे उन सभी कैंडिडेट के लिए एक बड़ी अपडेट है, एक बड़ी खुशखबरी है। जो भी कैंडिडेट यहां पे बिहार शिक्षक भर्ती फेज़ टू की प्रिपरेशन कर रहे थे या फिर यूं कहें कि बिहार शिक्षक भर्ती फेज़ टू की ऑफिशियल नोटिस का वेट कर रहे थे, तो यहाँ पे जो ऑफिशियल नोटिस है वो जारी कर दी गई है। रिक्रूटमेंट ऑफ स्कूल टीचर आप देख सकते हैं, क्लास वन टू ट्वेल्व के लिए यहाँ पे रिक्रूटमेंट की नोटिस जारी हुई है। नोटिस को भी डिटेल में जानेंगे और बात कर लेते हैं यहाँ पे सीटेट दिसंबर अपीयरिंग वालों को यहाँ पे मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा, या फिर डीएलएड या बीएड अपीयरिंग वाले इस बिहार शिक्षक भर्ती फेज़ टू के लिए एलिजिबल हैं या नहीं है। इन सभी विषय पे चर्चा करेंगे, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, सारे डाउट आपके इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। सबसे पहले हम नोटिस को डिटेल में जानते हैं। बिहार लोक सेवा आयोग द्वितीय अध्यापक नियुक्ति एवं पिछड़ा वर्ग अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के अंतर्गत यहाँ पे शिक्षक प्रधानाध्यापक प्रतियोगिता परीक्षा से संबंधित यहाँ पे आवश्यक सूचना बताई गई है। अब यहाँ पे हम डिटेल में जानेंगे, आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। मैं एंड में ये भी बताऊंगी कि सीटेट दिसंबर वालों को यहाँ पे अपीयरिंग वालों को मौका मिलेगा कि नहीं मिलेगा, और यहाँ पे बिहार शिक्षक भर्ती फेज़ टू के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है वो भी मैं शॉर्ट में आपको बताऊँगी। तो देखिए, यहाँ पे पहले नोटिस को डिटेल में जान लेते हैं। सूचित किया जाता है कि मध्य विद्यालय वर्ग छः से आठ, वर्ग नौ से दस एवं उच्च माध्यमिक वर्ग ग्यारह से बारह तथा जो इनका एक अलग डिपार्टमेंट है पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के अंतर्गत जो इनकी सीटें प्रारंभिक शिक्षक, माध्यमिक शिक्षक एवं उच्च माध्यमिक शिक्षक स्नातकोत्तर प्रधानाध्यापक से संबंधित ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि प्रक्रिया दिनांक तीन नवंबर से चौदह नवंबर तक संभावित है। ठीक है, जो ऑनलाइन आवेदन की तिथि है ये यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन नवंबर से चौदह नवंबर तक संभावित है। उक्त परीक्षा का जो आयोजन है वो भी यहाँ पे देखिए इन्होंने डिसाइड कर दिया है कि जो परीक्षा का आयोजन है वो आपका सात दिसंबर दो हज़ार तेईस से दस दिसंबर दो हज़ार तेईस तक संभावित है। और यहाँ पे देखिए इन्होंने ये भी कहा है ये उपर्युक्त तिथियों में बदलाव हो सकता है। ये तो ये ऐसे लिख देते हैं, लेकिन बीपीएससी जो भी डेट फिक्स करती है उस डेट में ये एग्ज़ाम ले लेती है, कंडक्ट करा लेती है। तो यहाँ पे देखिए आप जानते हैं कि बिहार सरकार में अभी ये बिहार में अभी चुनावी मौसम जल्दी आपको देखने को मिलेगा, इसलिए चुनाव से पहले ये टायर टू करवा के स्टूडेंट से बड़े मत में या फिर कहें कि पॉजिटिव फेवर चाहते हैं कि उन्होंने इतनी भर्ती दे रहे हैं, तो इस वजह से यहाँ पे अभी आप लगातार भर्ती देख ही रहे हैं, तो चुनाव से पहले ये भर्ती करा लेना चाहते थे और जो कहा है था उन्होंने वो करा लिया। अब यहाँ बात कर लेते हैं कि सीटेट दिसंबर वालों को मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो सीटेट दिसंबर अपीयरिंग वालों को भी मौका मिलेगा। अभी देखिए ऑफिशियल इनका नहीं आया, लेकिन प्रथम चरण में मिला था तो इस बार भी वो देंगे। अभी तक इसका जो ऑफिशियल है वो नोटिस जारी नहीं हुई है, लेकिन क्या पता आज रात तक या फिर हम कहें कि कल परसों या विद इन सेवन डेज़ में इसका भी ऑफिशियल जो नोटिस है वो जारी हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है छः से आठ के लिए। तो यहाँ पे आपका ग्रेजुएशन प्लस डीएलएड या फिर बीएड, ठीक है, ये होना चाहिए। ग्रेजुएशन प्लस डीएड या फिर ग्रेजुएशन प्लस बीएड आपका होना चाहिए सिक्स टू एट के लिए। और वहीं बात कर लेते हैं नौ से दस के लिए, तो आपका graduation plus BEd plus CTET level two या फिर बीटेट लेवल टू, मतलब छः से आठ के लिए भी आपका सीटेट लेवल टू क्लियर होना चाहिए या फिर बीटेट लेवल टू। और वर्ग ग्यारह से बारह के लिए आपका graduation plus post graduation plus आपका बीएड प्लस टेट आप ये मांगते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं, मैंने अभी शॉर्ट में बता दिया है। बाकी जो आपका डिटेल में नोटिफिकेशन जारी होगा, जब भी आ जाएगा नोटिफिकेशन फाइनल डिटेल में, तो वो भी मैं आपको इस वीडियो के थ्रू बताऊंगी। और अभी भी कुछ डाउट है आपको तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि आप सभी का जो डाउट लेके आपका कमेंट का रिप्लाई करूँ। तो और यहाँ पे जो बीएड अपीयरिंग हैं, डीएलएड अपीयरिंग हैं, उनको भी यहाँ पे मौका मिलेगा क्योंकि प्रथम चरण में मिला है। तो देखिए अभी तो ये नोटिस जारी हुई है, जल्दी आपको फाइनल जो नोटिफिकेशन आ जाएगी इनकी, तो भी मैं आपको इस चैनल के थ्रू बता दूँगी। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको ये जानकारी देनी थी। बाकी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। थैंक यू. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।